वेल्कम इन डिप्लोमा अन्लाइन क्लास्ट टुडेंट देखिए आपर सबसे पहले बात तो पिछले लेक्चर में मैंने कोशन दिया था एपी का और यह दिया था कि यह एक समानता स्रेडी के पर्थम यम तथा पर्थम यन पदों का योग का पात है यम स्क्वाइर इस्टू एट इस्टू एट माइनस वन होगा तो आप जड़ा ध्यान देए इसे पहले वाला जो कोशन हमने कराया था उसमें दो स्रेडी था लेकिन यहां पर एक स्रेडी है यानि कि स्रीज जो है एक ही है तो आप इसको किस तरह से करेंगे सबसे पहले स्रीज का पर्थम यानिक स्रेडी का पर्थम पद तथा सरवांतर मान लेंगे क्योंकि यहां पर्थम पद और सरवांतर नहीं दिया हुआ है तो माना की माना की स्रेडी का पर्थम पद स्रेडी का पर्थम पद तथा सार्वंतर क्रम्ष है ए तथा डी है आपने क्या मांग लिया ये तथा डी है ठीक है ये ए क्या है पर्थम पद है और सर्वंतर डी है तो देखिए पहले यम पदों का यानि की योग क्या होगा तो सबसे पहले यस यम यह आपका लिंग अपन यस यन यह इस्टू दिया हुआ और पाद दिया हुआ और पाद को भाग में लिख सकते हैं यम स्कॉर अपन यन स्कॉर यहाँ पर क्या हो जाएगा यम स्कॉर अपॉन ये निस्कॉर तो आप देखें येस यम यानि की सम्मेशन आफ यम टॉल ठीक है यम पदों का योग इसका फार्मूला क्या होगा आप अच्छी तरह जानते होगा ये फार्मूला यम बाइटू 2A प्लस N-1 D होगा ठीक है और यहाँ पर N बाइटू 2A प्लस N-1 D ठीक है यह उपर वाला यम पदों का योग है और ये N पदों का योग है अब इकोल टू यम स्कॉर अपॉन N स्कॉर है आप ज़रा ध्यान दो कि यहाँ से 2 और 2 कैंसल आउट हो जाएगा क्यों कैंसल होगा क्योंकि ये Numerator में है और ये Denominator में सेम पोजिशन पे है ये कैंसल आउट हो जाएगा तो यहाँ पर बचा यम जो कि इधर आप टांसपोर्च कर दो यन जो कि राइट साइड में आप टांसपोर्च कर दो तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 2A प्लस यन माइनस 1D अपान 2A प्लस यहाँ उपर यम है यम माइनस 1 ध्यान देना और यहाँ यन माइनस 1D यह उपर यम चल ला है क्योंकि यम का है सिरीज और यह यन पदों का सिरीज है यन माइनस 1D और यह यम स्क्वाइर अपान यन स्क्वाइर इंटू यहाँ का यन जब गया तो यह मल्टिप्लाई हो जाएगा ओपर जाकर और यहाँ यह डिवाइड हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि यम स्क्वाइर अपान यन स्क्वाइर तो आल लेडी है जब आप यहाँ से यन ट्रांस्पोर्ज कर रहे हो राइट साइड में तो यम यन ऊपर चला जाएगा और यम ट्रांस्पोर्ज कर रहे हो और यहनुआ पद का अनुपात लेना है तो पद जब निकालते हैं तर्म निकालते हैं तो आप जानते हो अगर यह मौँआ पद निकालेंगे हम तो A प्लस M माइनस 1 D होना चाहिए ठीक है? यनि कि यहाँ A होना चाहिए जब कि यहाँ पर क्या है? 2A है ध्यान दीजिए आप 2A है तो यहाँ से 2 अगर कामन कर लें तो हमें A मिल जाएगा clear है? तो यहाँ पर 2 हमने कामन कर लिया A प्लस जब यहाँ पर कामन करेंगे तो पहले पद में तो A के जगर 2A है तो 2 कामन हो जाएगा लेकिन जब दूसरे पद में देखेंगे तो Y-1 है लेकिन यहाँ पर 2 नहीं है तो 2 से यहाँ पर डिवाइड कर देंगे चुकि उपर नीचे 2 से मल्टिप्लाइड डिवाइड करते हैं तो जो मल्टिप्लाइड वाला होता हो कामन हो जाता है और जो डिवाइड वाला वो ही रह जाता है ठीक है और इन्टू डी यह हो जाएगा यही परक्रिया हम नीचे भी करेंगे तो नीचे जो है 2 यहीं की डिनॉमिनेटर में हर में ठीक है तो यह यहाँ पर हो जाएगा A प्लस Y-1 बाइटू और डी यह हो जाएगा और यहाँ पर बचा क्या आप देखो यम अपॉन यजट बचा ठीक तो यहाँ पर यह 2 or 2 कैंजल आउट हो गया यह 2 or 2 कैंजल आउट हो गया तो इस टिप में हमें क्या मिला यह हम यहाँ से हीरेज कर दे रहे क्योंकि यह explain करने के लिए आपको लिखा था और यहां पर जो है हमारे पास बच्चा a प्लस यम माइनस 1 बाइ 2 डी और अपाउं a प्लस यन माइनस 1 बाइ 2 डी और यह क्या है यम अपाउं यन यह हूग गया अब देखिए हमें यम माइनस 1 बाइ 2 है और नीचे यन माइनस 1 बाइ 2 है तो इसको हम किस तरह से अर्जेस्ट करेंगे मानलीचे हम यक्समा पद और वाई मापद ले ले या हम यम और यन के जगह कोई और भी लेटर पुट कर सकते हैं ठीक है जिससे कि हम दूसरे में टांसफर कर दें इसे तो कौन सा यूज करें यक्सवा और वाई मापद ठीक और यक्सवा वाई जब निकल जाए तो उसके जगह पर यम और यन transfer करके या put करके हम उसको ला सकते हैं ठीक है तो अब यहाँ पर देखते हैं कि माल लीजे इसको यमवा पद और यमवा पद लिखावा है तो लिखेंगे यक्स यक्समा पद तथा वाईवा पद के लिए आवश्यक है कि यक्समा तथा वाईवा पद के लिए क्या अवश्यक है आवश्यक है कि यम माइनस 1 बाई 2 यह क्या हो जाएगा ये एक्स माइनस 1 के बराबर ठीक है अब देखिए चुकि यम वापद ही लेना है और यम दोनों तरफ हो जाएगा तो confusion create हो जाएगा तो हमने क्या किया अभी इसको हम भूल जाते हैं कि यम वापद और यम वापद लेना है हम इसको यक्समा और वाई मापद लेते हैं ठीक है तो यहाँ पर हमने यक्समा पद लेना है तो चुकि यहाँ पर यम माइनस 1 बाई 2 यम माइनस 1 होना चाहिए तथा अगर वाई मापद लेना है यन के जगह वाई मापद लेना है तो यम यन माइनस 1 बाई 2 इसको टू वाई माइनस 1 होना चाहिए अब जरा इसको solve कीजिए कि यम की value क्या रखा जाए या यक्स की value क्या होगा उस पर ठीक है जिससे की ये निकल जाए तो आप इधार transpose कीजिए यम माइनस 1 2 टाइमस यक्स माइनस 2 हो जाएगा तथा यहाँ पर आप ध्यान दें कि यहाँ यन माइनस 1 इकोल टू टाइमस y माइनस 2 ये हो जाएगा तो यम की value क्या हो जाएगी यन की value क्या हो जाएगी 2y माइनस 2 टू प्लस 1 तो इस तरह से यम रिप्लेस हो जाएगा 2x माइनस 1 क्योंकि माइनस 2 टू प्लस 1 के लिए क्या हो जाएगा माइनस 1 तथा यहाँ रिप्लेस हो जाएगा 2y माइनस 1 के लिए ठीक अब देखिए यहाँ पर x और y हमारे द्वारा दिया गया है हम पहले x और y पदों के लिए निकालते हैं x वह पर तो था y वह पद के लिए आवश्यक है कि यह पद होना चाहिए दोनों में यानि कि n-1 by 2 और n-1 by 2 ठीक इसे समझना होगा अब इन पर दोनों तरफ आप इसे लिख लें equation 1 आप इसे suppose कर लें लिखें समीकरण 1 में समीकरण 1 में यम तथा यन की वैलो यम तथा यन की वैलो यन का मान वैलो मतलब मान रखने पर रखने पर क्या होगा भी यहाँ पर देखते हैं तो a plus y-1 by 2 को हमने क्या मान रखा था x-1 तो x-1 हो जाएगा x-1 और d upon a plus n-1 by 2 को हमने y-1 माना यह y-1 by d और यहाँ पर जब इस चीज को हमने माना है तो y-1 की वैलो जो राइट साइड में है उसका भी मान हमें चेंच करना पड़ेगा तो y-1 का मान क्या होगा यह हो जाएगा x का मान क्या हो गया 2 x-1 y का यहन की n का मान हो गया 2 y-1 ठीक है अब यह x वाँ पड़ हो गया यह y वाँ पड़ हो गया अगर x और y के जगे हम पुना y और y रखतें तो क्या मिलेगा इसको समीकरण दो मान लीजे देखिए x वाँ और y वाँ पड़ के लिए सेटिस्टाइ कर रहा अगर y वाँ वाँ पड़ है तो 2 y माँ आ गया तो x वाँ वाँ पड़ होता तो 2 x माँ एन वाँ यह आता न तो इसी तरह से हम मान लिए कि समीकरण 1 दो में समीकरण 2 में x equal to yum तथा y equal to yum रखने पर देखिए x और y हमने इसलिए रिया था चुकि yum और yum और yum आलरेड़ी इसमें आही रहा है और फिर yum और yum डारेक्ट अपद निकालते तो वहाँ पर इसे put करने में confusion हो था तो इसलिए हमने क्या किया x और y ले लिया और इसे x और y पर निकाल लिया अब इस x और y को हम yum लिख सकते हैं क्योंकि केवल इस later को ही change करना है x और y, yum और yum तो x equal to yum तथा y equal to yum रखने पर क्या हो जाएगा समिखिए दो में x equal to yum तथा y equal to yum रखने पर a plus y minus 1d upon a plus n minus 1d equal to 2m minus 1 upon 2n minus 1 देखिए प्रूफ हो गया ठीक है यह क्या है यह नवापद है और यह यह मौपद है तो यह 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 मौपद देखिए tm यह मौपद उपर वाला upon tn equal to 2m minus 1 upon 2n minus 1 इसका मतलब कि tm is to tn इसको मैं यहा लिखते रहा हूँ इसका मतलब क्या है tm is to tn यह जो है 2m minus 1 is to 2n minus 1 हो गया इस तरह से यह solve कर सकते हैं आप बहुत आसानी से केवल देखिए confusion कहा है कि आप ym और ym लेकर चलना है yes ym और yes ym और उसी में आपको value रखना है फिर ym और ym पदही लाना है तो कोई आप मान सकते हैं ym और ym के जगह हैं आप x ym मान लिजे या आप ym और kv मान लिजे kv पद और ym पद ठीक आपको जो सुद्धा जनक लगे वो आप लेकर मान कर उसका वही पद निकाल लिजे और उसके बाद ym के जगह ym और ym यान की k के जगह आप उसे पुट कर दीजे ym और ym को चहे जैसे मैंने x और y माना x और y के जगह आप ym और ym पुट कर दीजे तो ये question आपका इजली solve हो जाएगा ठीक है तो चलिए अब बढ़ते हैं next question के तरफ और आप वीडियो को लाइक कीजे subscribe कीजे तता अधिक से अधिक share कीजे और continuous इन वीडियो को देखिए क्योंकि इसमें continuous जो है आपके जितनी topic है course से related सभी topic और question के साथ इसमें solve किया गया है और कोशश की गई है कि सभी के सभी question जो है इसमें solve मिले आपको कोई दिक्कत नहीं होगी अब देखिए बहुत अच्छा एक important question है यदि किसी series के yam, yam, yam yam, 2, yam और 3 yam पदों का योग दिया हुआ है S1, S2 और S3 तो सिद्ध करें कि S2 equal to 3 times S3 equal to 3 times S2 minus S1 तो चलिए question हम लिखते है question यदि किसी स्रेडी के yam 2 yam तथा 3 yam पदों का योग करम शह yas 1 yas 2 तथा yas 3 है तो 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 सिद्ध करें कि yas 3 yas 3 equal to 3 times yas 2 minus yas 1 ये सभी question देखिए बहुत ही important है और ये किस तरह से लगेंगे कैसे इसे solve किया जाता है ठीक है यह है आपको समझना होगा और step by step इसे समझे और बहुत आसानी से इसे आप कर सकते हैं ठीक है अब देखिए solution क्या होगा इसका माना के पर्थमपद आपको मानना होगा ठीक है पर्थमपद और सर्वांतर ठीक है आप इंगलिस में अगर लिखते हैं तो let the first term be A and common difference be D ये मान लेंगे या आप लिखें माना की पर्थमपद माना की स्रेडी का पर्थमपद A तथा सर्वांतर D है चुकि स्रेडी का पर्थमपद और सर्वांतर इसलिए मानते हैं क्योंकि इस फार्मूले के लिए यह अनिवार्य हैं और पदों की संख्या यहां दी हुई है तो हम यस जो है निकाल सकते हैं यस वन जिसमें कितने पद हैं यन पद किसी स्रेडी के यन 2 यन तथा 3 यन पदों का योग भी आओवा करमस है यस 1, यस 2 और यस 3 तो पहले यन पदों का योग हम निकाल लेते हैं, क्या होगा, n by 2, और 2a plus n minus 1d, ठीक है, ये एक equation हो गया, 1, इसे मान लेते हैं, क्योंकि s1 दिया हुआ है, इसकी value, और n पद दिये हुआ हैं, हमने क्या माना, a और d मान लिया, ठीक है, पर्थमपद और सर्वांतर, तथा, yes to, ये क्या है, yes to, n by 2, यानिकि 2n by 2, क्यों, क्योंकि 2n पदों तक, 2n पदों तक हमें योग निकाला है, तो 2n by 2, और यहाँ पर हो जाएगा, 2a plus n minus 1d, ये second equation, ठीक है, और third equation जो होगा, yes 3 आपको निकालना होगा, 3 times n, क्योंकि 3n पदों तक का योग है, तो 3n by 2, 2a plus n minus 1d, ठीक है, अब ज़रा ध्यान दीजें यहाँ पर, यहाँ 2n by 2 है, तो 2 से 2 cut जाएगा, लेकिन हमने काटा नहीं है, क्योंकि इसको जब proof करना होगा, तो यह हमारा काफी help करेगा, यहाँ पर जो है, जो question है, उसके नुसार, उसे काटनी क्या और शक्ता नहीं पड़ेगे, ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पर देखते हैं, कि यह question solve कैसे होगा, क्या proof करने को दिया है, यह देखते हैं, S3 equal to 3 times S2 minus S1 दिया हुआ है, हम आपको इसमें जब सिद्ध करने वाला होता है, तो आपको दो तरह के value, यानि कि दो तरह से इसे सिद्ध कर सकते हो, आप पहला यह है, कि आप S3 देख लो, और S1 plus S2 को इस तरह से ही solve करते चले जाओ दोनों एक साथ, यानि कि दोनों पक्ष, left hand side और right hand side, एक साथ लेकर solve करो, या आप किसी एक को solve कर दो, जैसे RHS है, यह LHS है, तो RHS को अगर हम लेकर solve करते हैं, RHS, तो हमें किस के बराबर मिलना चाहिए, LHS के बराबर मिल जाना चाहिए, RHS solve करें, और LHS के बराबर मिल जाना, या LHS को solve करें, तो RHS के बराबर मिल जाना, तो यह सिद्ध हो जाएगा, ठीक है, तो अब जरह हम देखते हैं, कि LHS अगर हम लेते, तो क्योंवली S3 होता, और उसको दो पार्ट में विभाजित कर पाना है, यह थोड़ा सा मुस्किल ह होता, क्योंकि छोटी चीज को बड़ा बनाना वो मुस्किल हो जाता है, थोड़ा कठिन होता है, लेकिन बड़े चीज को छोटा बनाना तो यह बड़ा है, दो पार्ट इसमें दिये वे उनको घटाना है, और उसके बाद हमें S3 लाना है, तो यह आसान पड़ेगा, तो हम क क्या है, S2 2N by 2, 2N by 2, और इसको करली ब्रेकेट में ले लेते हैं, 2A plus N minus 1 D, 2A plus N minus 1 D, और minus, फिर N by 2, और करली ब्रेकेट में यह ले लेते हैं, 2A plus N minus 1 D, ठीके, यहाँ पर जरा ध्यान देंगे, कि यहाँ यहाँ 2N है, वहाँ 2N लिख लेंगे, और 3N है, वहाँ 3N, क्योंकि यहाँ N के संख्या 3D हुई है, यह 2D हुई है, यह 3D हुई है, तो यहाँ पर यह चीजे 2N हो जाएगा, 2N minus 1, और यहाँ पर N by 2, 2N, यहाँ 2A plus N minus 1 D, यह हो जाएगा, ठीके, यहाँ YN के संख्या 2N दी हुई है, तो 2N और 3N दी हुई है, तो 3N आ जाएगा, अब देखें आप, नेक्स्ट जो है 3, और यहाँ पर N by 2, दोनों जगह हमें मिला आए, और इसे हम बाहर निकाल सकते हैं, देखें, यह पूरा और यह पूरा, यह N by 2 यहाँ पर भी है, N by 2 यहाँ पर भी है, तो आप क्या करें, इसे common कर लें, 3 into N by 2, ठीक है, अब यहाँ पर मिलेगा, 2 times 2A, 2 times 2A, plus N minus 1D, 2 N minus 1D, ठीक, अब यहाँ पर क्या मिल जाएगा, N by 2 already common है, यहाँ से भी N by 2 common है, तो मिलेगा क्या, 2A, plus N minus 1D, अब जरा इस, यहाँ की bracket को खोलते हैं, जो curly braces हमने बना रखे हैं, उसे खोल देते हैं, तो curly braces खोलने से, यहाँ पर देखें, 3 N by 2 हो गया, ठीक, 2 times, यह 2A, 4 यह हो जाएगा, minus, यहाँ की, plus 2 times, 2N minus 1D, और minus, जब इसे आप bracket खोलेंगे, तो 2A, और minus, N minus 1D, यह आएगा, जरा ध्यान दीजिए, 4A minus 2A, क्या होगा, यहाँ की 3N by 2, 4A minus 2A, यह बचेगा, 2A, and 2N minus D, इसको आप bracket कर लिजे, 2, 2, 4, N D, यह हो जाएगा, minus 2D, यह minus 2D हो जाएगा, और यहाँ पर 2A तो यह घट गया, आप ज़रा ध्यान दे, 2A, 4A से घट गया, घटा कर हमने लिख दिया, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, N minus 1D, इसको हम ब्रेक करेंगे, तो minus N, D, and plus D, यह हो जाएगा, plus D, अब ज़रा ध्यान दे, यहाँ 3N by 2, और 2A, 4ND minus N, D, यहाँ कि क्या हो जाएगा, 3ND, और minus 2D, और plus D, यहाँ पर minus D बचेगा, आप calculation देख लें, यहाँ 4ND, minus N, D, 3ND, और 2D, और plus D है, तो यहाँ पर यह हो जाएगा, 3N by 2, और यहाँ पर क्या होगा, 2A plus D आप कामन कर लें, 3N minus 1D, आप देखें, equation 3rd में आपको यही मिलेगा, क्या है, 3N minus 1D, 3N by 2, 2A plus 3N minus 1D, तो यह चीज क्या हो जाएगा, S3 हो जाएगा, अब लिख लेंगे, क्या लिख लेंगे, S3, कहां से, लिख लेंगे समीकरण, 3 से, समीकरण 3 से, यह अवश लिखें, कहां से हमने S3 लिखाई से, समीकरण 3 से, आप देखें, तो आपको क्या मिलेगा, S3 equal to 3N by 2, 2A plus 3N minus 1D, यहाँ पर YN है, तो यहाँ पर भी YN होगा, यहाँ 2N है, क्योंकि यह पदो की संख्या है, 2N यहाँ पर भी होगा, 3N है, तो यहाँ पर भी 3N होगा, और इसी से, इसी तरह से आप solve करेंगे, आपको मिल गया S3, और यह हो गया आपका LHS, LHS यहाँ पर यह दिया हुआ है, और यह प्रूप्ट, देखें, बहुत अच्छा कोशन, और बहुत ही सहच तरीके से, इसे solve किया गया, ठीक है, चलिए अब यह कोशन हम देते हैं, जो कि हो मोर्ख है आपके लिए, इसे आप किजिएगा, यह दि किसी समानतर स्रेडी के पर्थम यन पदों का योग, कोशन यह होमवर्क में है, यह दि किसी समानतर स्रेडी के प्रथम यन पदों का योग सुन्य है कि प्रथम यन पदों का योग सुन्य है तो दिखाईए कि अगले यम पदों का योग अगले यम पदों का योग माइनस यम यम प्लस यन अपॉन माइनस यम यम प्लस यन अपॉन यन माइनस वन है यन माइनस वन है जहां ये स्रेडी का प्रथम पद है जहां ये स्रेडी का प्रथम पद है आप ध्यान दे यद किसी स्रेडी के यन पदों का योग शुन्य है यन पद का योग आप लिजेगा और जो की शुन्य के बराबर होगा और यह दिखाना आपको कि उसके बाद यम पदों के बाद अगले यम पदों का योग यन पदों के बाद अगले यम पदों का योग जो होगा वो माइनस ए यम यम प्लस यान अपॉन यन माइनस वन है जहां A की value दे दी है मतलब A इस ready का पर्थमपद है यहनि कि सरवांतर ही के बहुद आपको मानना होगा और इसे solve करना होगा ठीक है? तो I hope आप इसे करेंगे तब तक के लिए आप अच्छे से इसे practice कीजिए ठीक है? आज के लिए इतना है धन्यवाद